Gyan the treasure में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि पिता के वीर्य और माता के गर्भ के बिना जन्मे कुछ पौराणिक पात्रों की। अभी सारे के सारे मैं एक वीडियो में ही डालूंगा, इसके मैं दो पार्ट कर दूंगा ताकि आपको लंबा वीडियो नहीं देखना पड़े। एक एक वीडियो में मैं कुछ सात आठ कैरेक्टर का ही इस्तेमाल करूंगा। फिर भी इसके आपको एंड तक देखना पड़ेगा क्योंकि कौन सा कैरेक्टर कब आता है तो पूरी जानकारी आपको पूरा वीडियो देखना ही पड़ेगा। हमारे हिंदू धर्म के जो ग्रंथ हैं, वाल्मीकि रामायण, महाभारत आदि, सब में ऐसे कई पात्रों का वर्णन है जिनका जन्म बिना मां के गर्भ के और बिना पिता के वीर्य के हुआ था। हम आपको टोटल सोलह पौराणिक पात्रों के जन्म की कहानी बताएंगे, जिसमें इस वीडियो में शायद मैं सात आठ ही बता पाऊंगा। तो इनमें से कई पात्रों के जन्म में मां के गर्भ का कोई योगदान नहीं था, तो कुछ पात्रों के जन्म में पिता के वीर्य का कोई योगदान नहीं था और कुछ में दोनों का ही। तो सबसे पहले हम आते हैं धृतराष्ट्र, पांडु और विदुर के जन्म की कथा के बारे में। हस्तिनापुर नरेश शांतनु और रानी सत्यवती के चित्रांगद और विचित्रवीर्य नामक दो पुत्र हुए। शांतनु का स्वर्गवास चित्रांगद और विचित्रवीर्य के बाल्यकाल में हो गया था, इसलिए उनका पालन पोषण भीष्म ने किया। भीष्म ने चित्रांगद के बड़े होने पर उन्हें राजगद्दी पर बिठा दिया, लेकिन कुछ ही काल में गंधर्वों से युद्ध करते हुए चित्रांगद मारा गया। इस पर भीष्म ने उनके अनुज विचित्रवीर्य को राज्य सौंपा। अब भीष्म को विचित्रवीर्य के विवाह की चिंता हुई। उन्हीं दिनों काशी नरेश की तीन कन्याओं अम्मा, अंबिका और अंबालिका का स्वयंवर होने वाला था। उनके स्वयंवर में जाकर अकेले भीष्म ने वहां आए समस्त राजाओं को परास्त कर दिया और तीनों कन्याओं का हरण कर हस्तिनापुर ले आए। बड़ी कन्या अम्मा ने भीष्म को बताया कि वह अपना तन मन राज शाल्व को अर्पित कर चुकी है। उसकी बात सुनकर भीष्म ने उसे राजा शाल्व के पास भिजवा दिया और अंबिका और अंबालिका का विवाह विचित्रवीर्य के साथ करवा दिया। राजा शाल्व ने अम्बा को ग्रहण नहीं किया, अतः हस्तिनापुर लौट कर आई और भीष्म से बोली, हे आर्य, आप मुझे हर कर लाए हैं, अतएव आप मुझसे विवाह करें। किंतु भीष्म ने अपनी प्रतिज्ञा के कारण उनसे अनुरोध को ठुकरा दिया। अम्बा रुष्ट होकर परशुराम के पास गई और उनसे अपनी व्यथा सुनकर सहायता मांगी। परशुराम ने अम्बा से कहा कि हे देवी, आप चिंता न करें, मैं आपका विवाह भीष्म के साथ ही करवाऊंगा। परशुराम ने भीष्म को बुलवा भेजा, किंतु भीष्म उनके पास नहीं गए। इस पर क्रोधित होकर परशुराम भीष्म के पास पहुंचे और दोनों वीरों में भयानक युद्ध छिड़ गया। दोनों ही अभूतपूर्व योद्धा थे, इसलिए हार जीत का फैसला नहीं हो सका।
आखिर देवताओं के हस्तक्षेप से इस युद्ध को बंद करवा दिया गया। अम्बा निराश होकर वन में तपस्या करने चली गई। विचित्रवीर्य अपने दोनों रानियों के साथ भोग विलास में रत हो गए, किंतु दोनों ही रानियों से उनकी कोई संतान नहीं हुई और वे क्षय रोग से पीड़ित होकर मृत्यु को प्राप्त हो गए। अब कुल नाश होने के भय से माता सत्यवती ने एक दिन भीष्म से कहा, पुत्र, इस वंश को नष्ट होने से बचाने के लिए मेरी आज्ञा है कि तुम इन दोनों रानियों से पुत्र उत्पन्न करो। माता की बात सुनकर भीष्म ने कहा, माता, मैं अपनी प्रतिज्ञा किसी भी स्थिति में भंग नहीं कर सकता। यह सुनकर माता सत्यवती को अत्यंत दुख हुआ। तब उन्हें अपने ज्येष्ठ पुत्र वेद व्यास का स्मरण किया। स्मरण करते ही वेद व्यास वहां उपस्थित हो गए। सत्यवती उन्हें देखकर बोली, हे पुत्र, तुम्हारे सभी भाई निसंतान ही स्वर्गवासी हो गए। अतः मेरे वंश को नाश होने से बचाने के लिए मैं तुम्हें आज्ञा देती हूँ कि तुम नियोग विधि से उनकी पत्नियों से संतान उत्पन्न करो। वेद व्यास उनकी आज्ञा मानकर बोले, माता, आप उन दोनों रानियों से कह दीजिए कि वो मेरे सामने निर्वस्त्र होकर गुजरे, जिससे कि उनको गर्भ धारण होगा। सबसे बड़ी रानी अंबिका और फिर छोटी रानी अंबालिका गई, पर अंबिका ने उनके तेज के डर से अपने नेत्र बंद कर लिए, जबकि अंबालिका वेद व्यास को देखकर भय से पीली पड़ गई। वेद व्यास लौट कर बोले, माता, अंबिका का बड़ा पुत्र तेजस्वी पुत्र होगा, किंतु नेत्र बंद करने के दोष के कारण वो अंधा होगा, जबकि अंबालिका के गर्भ से पांडु रोग से ग्रस्त पुत्र पैदा होगा। यह जानकारी से मा, माता सत्यवती ने बड़ी रानी अंबिका को पुनः वेद व्यास के आदेश के पास जाने के लिए कहा। इस बार बड़ी रानी स्वयं न जाकर अपनी दासी को वेद व्यास के पास भेज दिया। दासी बिना किसी संकोच के वेद व्यास के सामने से गुजरी। इस पर वेद व्यास ने माता सत्यवती के पास आकर कहा, माते, इस दासी के गर्भ से वेद वेदांत में पारंगत अत्यंत नीतिवान पुत्र उत्पन्न होगा। इतना कहकर वेद व्यास तपस्या करने चले गए। समय आने पर अंबिका के गर्भ से जन्मांध धृतराष्ट्र, अंबालिका के गर्भ से पांडु रोग से ग्रसित पांडु तथा दासी के गर्भ से धर्मात्मा विदुर का जन्म हुआ। अभी मैं आपको ये मैंने तीन आपको बता दी, चौथा मैं आपको बताने जा रहा हूं कौरवों के जन्म की कथा। एक बार महर्षि वेदव्यास हस्तिनापुर आए। गांधारी ने उनकी बहुत सेवा की, जिससे प्रसन्न होकर उन्होंने गांधारी को वरदान मांगने को कहा। गांधारी ने अपने पति के समान ही बलवान सौ पुत्र होने का वर मांगा। समय आने पर गांधारी को गर्भ ठहरा और वह दो वर्षों तक पेट में ही रहा। इससे गांधारी घबरा गई और उसने अपना गर्भ गिरा दिया। उसके पेट से लोहे के समान एक मांस का पिंड निकला। महर्षि वेद व्यास ने अपनी योग दृष्टि से यह सब देख लिया और वे तुरंत गांधारी के पास आए। तब गांधारी ने उन्हें वह मांस पिंड दिखाया। महर्षि वेद व्यास ने गांधारी से कहा कि तुम जल्दी से सौ कुंड बनवाकर उनमें घी घी से भर दो और सुरक्षित स्थान में उनकी रक्षा का प्रबंध कर दो तथा इस मांस पिंड पर जल छिड़को। जल छिड़कने पर उस मांस पिंड के एक सौ एक टुकड़े हो गए। व्यास जी ने कहा कि इन मांस पिंडों को एक सौ एक टुकड़ों को घी से भरे उन कुंडों में डाल दो। अब इन कुंडों को दो साल बाद ही खोलना। इतना कहकर महर्षि वेदव्यास तपस्या करने हिमालय पर चले गए। समय आने पर उन्हीं मांस पिंडों से दुर्योधन और बाद में गांधारी के निन्यानवे पुत्र तथा एक कन्या उत्पन्न। ये हो गए चार। अभी मैं आपको पांडवों के जन्म की कथा सुना देता हूं इस वीडियो में। पांचों पांडवों का जन्म भी बिना पिता के वीर्य के हुआ था। एक बार राजा पांडु अपनी दोनों पत्नियां कुंती तथा माद्री के साथ आखेट के लिए वन गए थे। वहां उन्हें एक मृग का मैथुनरत जोड़ा दृष्टिगत हुआ। पांडु ने तत्काल अपने बाण से उस मृग को घायल कर दिया। मरते हुए मृग ने पांडु को शाप दिया कि राजन, तुम्हारे समान क्रूर पुरुष इस संसार में कोई भी नहीं होगा। तूने मुझे मैथुन के समय बाण मारा है, अतः जब कभी भी तो मैथुन रत होगा तेरी मृत्यु हो जाएगी। इस शाप से पांडु अत्यंत दुखी हुए और अपनी रानियों से बोले, हे देवियों, अब मैं अपने समस्त वासनाओं का त्याग करके इस वन में ही रहूंगा। तुम लोग हस्तिनापुर लौट जाओ। उनके वचनों को सुनकर दोनों रानियों ने दुखी होकर कहा कि हम आपके बिना एक क्षण भी जीवित नहीं रह सकती। आप हमें भी वन में इनके साथ अपने साथ रखने की कृपा करें। पांडु ने उनसे अनुरोध को स्वीकार कर उन्हें वन में अपने साथ रहने की अनुमति दे दी। इसी दौरान पांडु ने अमावस्या के दिन ऋषि मुनियों को ब्रह्मा जी के दर्शन के लिए जाते हुए देखा। उन्होंने ऋषि मुनियों से स्वयं को साथ ले जाने का आग्रह किया। उनके इस आग्रह पर ऋषि मुनि ने कहा, राजन, कोई भी निसंतान पुरुष ब्रह्मलोक जाने का अधिकारी नहीं हो सकता, अतः हम आपको अपने साथ ले जाने में असमर्थ हैं। ऋषि मुनि की बात सुनकर पांडु अपनी पत्नी से बोले, हे किंतु, मेरा जन्म लेना ही व्यर्थ हो गया, क्योंकि संतानहीन व्यक्ति पितृ ऋण, ऋषि ऋण, देव ऋण तथा मनुष्य ऋण से मुक्ति नहीं पा सकता। क्या तुम पुत्र प्राप्ति के लिए मेरी सहायता कर सकती हो? कुंती बोली, हे आर्यपुत्र, दुर्वासा ऋषि ने मुझे एक ऐसा मंत्र प्रदान किया है जिससे मैं किसी भी देवता का आह्वान कर मनोवांछित वस्तु प्राप्त कर सकती हूँ।
आप आज्ञा करें, मैं किस देवता को बुलाऊं? इस पर पांडु ने धर्म को आमंत्रित करने का आदेश दिया। धर्म ने कुंती को पुत्र प्रदान किया जिसका नाम युधिष्ठिर रखा गया। कालांतर में पांडु ने कुंती पांडु ने कुंती को दो बार पुनः वायुदेव और इंद्रदेव को आमंत्रित करने की आज्ञा दी। वायुदेव से भीम तथा इंद्र से अर्जुन की उत्पत्ति हुई। तत्पश्चात पांडु की आज्ञा से कुंती ने माद्री को उस मंत्र की दीक्षा दी। माद्री ने अश्विनी कुमारों को आमंत्रित किया और नकुल तथा सहदेव का जन्म हुआ। एक दिन राजा पांडु माद्री के साथ वन में सरिता के तट पर भ्रमण कर रहे थे। वातावरण अत्यंत रमणीक था और शीतल मंद सुगंधित वायु चल रही थी। सहसा वायु के झोंके से माद्री का वस्त्र उड़ गया। इससे पांडु का मन चंचल उठा और वे मैथुन से मैथुन में प्रवृत्त हुए ही कि शापवश उनकी मृत्यु हो गई। माद्री उनके साथ सती हो गई, किंतु पुत्रों के पालन पोषण के लिए कुंती हस्तिनापुर लौट आई। यहाँ एक बात मैं आपको और बता देता हूँ। हमने ये कहा कि पांडु के आज्ञा से कुंती ने बुलाया था, अपने मंत्रों का इस्तेमाल किया था, पर कहीं कहीं आपको ये लिखा है कि पहले उनकी मृत्यु हो गई थी, उसके बाद कुंती और माद्री ने उस मंत्रों का प्रयोग किया था। इसके बाद बाकी जो कैरेक्टर हैं, तीन ऊपर दो मैंने पांच बता दिए हैं, बाकी कैरेक्टर मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। तो धन्यवाद। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कर्ण, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न के जन्म के बारे में और पवन पुत्र हनुमान के बारे में, और साथ में हवन हनुमान पुत्र मकर ध्वज के जन्म की कथा भी बता दूंगा। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।